ब्रम्मा विश्णु महेश अजर अमर नहीं है। इनका भी आविर्भाव अर्थात जन तथा तिरोभाव अर्थात मृत्य होती है। प्रमार के लिए देखिए देवी भागवत महापुरां। ब्रम्मा मैं विश्णु और सीव। यह तुम्हारी प्रभाव से जनमवान है। हम तो जनमवान हैं, हमारा तो जनम होता है और मरते हैं। नित नहीं हैं। हम अविनासी नहीं हैं। फिर इंद्राजी दूसरे देवतानित किस परकार हो सकते हैं। कृप्या अवश्य सुनिये जगत गुरू तत्वतर्शी संत रामपाल जी महराज के अम्रित वचन आपिया अवश्य स्टिये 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 जाप मैं जा भीकृत्तिया जाईए्टिया थेखिया जाए्टीय जाए्टीये जाए्श सिंध बच्छ। प्रम्पिता प्रमात्मा पूर्ण ब्रम् सारी सृष्टी के रचनहार कुल मालिक कबीर प्रमिस्वर जी की असीम रजा से आप सभी पुन्यात्मा प्रमात्मा की महिमा सुनने के लिए उपिस्थित हुए सत्संग में आने से प्राणी को ग्यान होता है कि आप कौन हो कहां से आए हो आप यहां किस उदेशे को लेकर जी रहे हो वास्त्विक आपका कर्तव कौन सा है कौन से करम पाप दाएक है कौन से पुन्य दाएक है उन सभी का ग्यान सत्संग से होता है प्राणी को तो कुना तमो परमेश्वर पूर्न बर्म सच्च पुरस परमक्सर पुरस परमक्सर बर्म कहो अल्लाहु अकबर कहो ग्रेट गौड कहो इसे कम्पलीट गौड कहो ये पूरे बर्मंडों का संपूर्ण जगत का सभी आत्माओं का ये जनक है सबका क्रेटर है वो कैसा है कहा है किस ने देखा है और परमात्मा की आवसकता क्यों है परमात्मा की आवसकता क्यों पड़ी हमें हम किसलिए परमात्मा की साधना करते हैं क्या उदेश से लेकर करते हैं और क्या उदेश से लेकर बगवान की भक्ती करनी चाहिए और क्या उदेश से लेकर नहीं करनी चाहिए ये सर्वाज जानकारी सत्संग से होती है पुनातमाओ सर्वापर्थम तो आपको ये ग्यान होना चाहिए कि आप जी एक बहुत बैंकर लोग मरे रहे हैं बहुती बैंकर लोग है ये और इस लोग का जो राजा है यहां का जो स्वामी है मालिक है 21 ब्रमंड का उसको सर्पुरस का है श्रीमत बगुत गीता जहे नमबर 15 के सलोक नमबर एक से चार और सोला सत्रा में पर्भू की प्रिबासा वरनित है सांकेति कोड वर्ड्स में उसमें लिखा है कि संसार में दो पुरस है सोल में सलोक में पंदर में जाएगे एक सर्पुरस है एक सर्पुरस है सर्पुरस ये ब्रह्म है जिसके लोक में आप और हम निवास कर रहे हैं इसको संतों ने प्रमेश्वर ने कबीर देव ने इसको काल कहा है और यही गीता का ग्यान दाता है और इसने स्रीमत भगुत गीता अज्दै नमबर ग्यारा के सलोक नमबर बतीस में स्वेम ही सविकारा है कि मैं काल हूँ अरजुन और सर्वे लोकों का नास करने के लिए अब परवर्त हुआ हूँ अभी परगठ हुआ हूँ श्री किरसंद जी काल नहीं थे इन्होंने पहले कभी अपने आपको काल नहीं कहा और गीता ग्यान देने के उपरान तुन्होंने कभी अपने आपको काल नहीं कहा ये सरपुरुस ये काल भगवान जिसे सनातन धर्म के रिशी जिसको बिर्म कहते है ये सरपुरुस है इसको काल भी कहते है ये स्वम भी काल कहता है अपने आपको मैं काल हूँ और सबका नास करने के लिए परवर्थ हुआ हूँ श्री करसंद जी में परवेश करके ये स्रीमत भगुत गीता का ग्यान इसने बोला जिसमें अधिक तर ग्यान वेदों वाला ही है हम सरपुरुस के लोग में रह रहे हैं तो स्रीमत भगुत गीता जाय नमर पंदरा के सलोक सोला और सतरा में तीन पुरुस बताए है एक सरपुरुस है जो 21 ब्रमांड का मालिक है स्वामी है परभू है राम है गौड है अल्लह है और दूसरा अक्सर पुरुस है जिसके साथ संख ब्रमांड है नील पदम संख, सेवन संख, साथ संख, ब्रमांड का वो स्वामी है उसको अक्सर पुरुस का है स्रीमत भगउत गीता जैनमर 15 के सलोक नमर 16 में सोला में सरपुरुस और अक्सर पुरुस ये दो पुरुस बताए और दोनों ही नासवान और इनके अंतरगत जितने प्राणी हैं उनका भी श्रीर नासवान है जीवात मा किसी की नहीं मरती उत गदे की भी नहीं मरती पिर शिरीमद बगुत गीता जैनबर सोला के सलोक नमर 17 में तुरंद कहा है यह लोग तर्णम आविश्य वभरती अवई इस वर है उत्तम पुरिस यानि पुर्शोतम स्रेष्ट पर्मातमा तो कोई ओर है इन दोनों से सरपुरुस और अखसरपुरुस से वही तीनों लोकों में प्रवेश करके सब का धारण पोष्टिन करता है और वो वास्तों में अविनासी परमात्मा है अपनात्माओं सिरीमत भगवत गीता जह नमर 15 के स्लोक नमर 1 से 4 में स्वच किया है गीता जह नमर 15 के स्लोक मंतर 1 और 2 का निस्करस है कि उपर को जड़ वो तो मूल मालिक है कुल मालिक है पूर्ण परमात्मा है और नीचे को तीनों गुन रूपी साखा, रद्गुन बिर्मा, सत्गुन विष्णु, तम्गुन शिवजी रूपी साखा वाला ये उल्टा लटका हुआ संसारूपी व्रक्षे है। और जो संथ इसके सभी विभाग बतावे, वे तत्व दर्सी संथ है। उपर को जड़ तो पूर्ण प्रमात्मा है, सत्य पुल से अविनासी परमेश्वर है, परमक्सर ब्रम है। और संसारूपी व्रक्ष को अर्थात किसी भी पेड़ को मूल से ही सर्वे कुछ प्राप्त होता है। मूल से जड़ से ही उसका पोशन होता है। इसलिए हमारा सब का जो मूल मालिक है कुल मालिक है जो संसार रुपी वरक्स की जड़ है मूल है जिसने से बर्मंडों की रचनाकी और सभी का वो पालन फोसन भी कर रहा है वो सद्ध पुरस है वो परमक्सर पुरस है वही पूजा के योगे है वही पाप नासक है वही मौक्स दाइक है वही सबका जनक है सर वो उत्पादक है तो श्रीमत भगुत गीता अज्याय नमर 15 के स्लोक नमर 1 में कहा है कि जो इसके विभाग बता देगा बिन इन बगवानों की सतीथी बता देगा वो ततो दर्शी संत है तो परमेश्वर स्वम आते हैं वो तत्व ग्यान बताने के लिए अब वो परमेश्वर सट्सो वरस पहले आये थे बनारस के अंदर बाहरत वरस की कासी नगर में और वहाँ पर 120 वरस रहे थे सह स्रीध आये थे सह स्रीध वो चले गए थे 120 वर्ष एक जन्साधान की लीला की उन्होंने हमारे लिए एक निर्देश दिया एक एक्जाम्पल कोड किया उधान पेश करके चले गए कि यदि आप जी ने मोक्स प्राप्ति करनी है तो इस गटिया लोग की किसी अधिक वस्तू की इच्छा मत करना ये आपके गले की जहाड बने जाएगी गनी संपत्ति और जादा कार कोठी ये आपको यहीं गसीटे रखेगी सत लोग जाने नहीं देगी फिर भी प्रमात्मा ने कहा है कि जैसे आपकी किस्मत भाग में प्रमात्मा ने दिया है उसम संतोस करना चाहे वो कितना ही है उसको अपना ना मानना ये आपका नहीं है ये भूल मत करना प्रमेश्वर ने बताया है कि काया तेरी है नहीं ये माया कहां से हो सरन कमल में ध्यान रखो इन दोनों को खो ना तो ये संपत्ती तेरी है ना ये काया तेरी है जब काया ही नहीं तेरी तो संपत्ती को कैसे तो अपनी मान बैठा बोली आत्मा ये कोई नसा है तेरे अग्यानता का अब ये अग्यानता का नसा हटाने के लिए एंटिबाइटी की अवस्ति संग रूपी तत्वय ग्यान आपको डोज पर डोज दी जा रही है एक दिन आपकी ऐसी भूल मिटेगी आप बहुत ज़्यादा आस्ट्रिय मनाओगी इस बात का कि देख कितने मूर्ख बनकर हम एक रोटी के लिए और नकली लोग लाज को मेंटेन करने के लिए हम कैसे मूर्ख बनकर बगवान से दूर बने हुए थे प्रमातमा का व ग्यान आपका अधार बनेगा तो इस लोग में वो प्रमातमा आते हैं तत्वाग्यान परसार करते हैं उन्होंने बताया है कि अक्सरपुर्स एक पेड़ है, नरंदन वाकी डार, सरपुर्स वाकी डार, और तिन्नों देवा साखा है, ये पातरूप संसार, एक ही संटेंस में परमातमाने, एक अमरतवाणी में, एक वक्य में, एक दोहे में, शिरीमत भगवत गीता, अध्याय नम जिख्ती को संकेच होते हैं, जैसे, रावन मंगन गया चुन, और तातें लंक भही बिरुण. इस एक चौपाई में, सुक्सम बेद में, परमातमाने, पूरी रामायंव रखिया है. रावन मंगन गया चून और ताते लंक भही बिरून, बिरून माने नाशवा, रावन आटा मंगने गया, जिस कारण से उसकी लंका का सर्वय नाशवा, इब जिस ने वो कथा कहानी सुन रखी है राम कहानी, अब उसका माइड एक सेक्ड में पूरी सटोरी में गूम गया, रावन ने कहां से आटा मंगया, किस पर माइड गया, कौन थी वो सीता, स्री राम चंदर की दरमपत्नी, राम चंदर कौन था राजा जसरत का पूतर, रावन ने जहल करके सीता उठाई थी, और रावन के कुल का नास हो गया था, वो रामाएन का पूरा का पूरा जो होगी हमारे दिमाग में, इसी परकार, श्रीमत भगवत गीता जहे नुमर पंदरा का सलोक नुमर एक में सपष्ट है, एक और दो में, कि उल्टा लटका हुआ संशारुपी वरक्स है, इस में परमात्मा ने अपने सिंपल लेंग्वेज में बताया है, उस सुक्सम वेद में बताया है, एक ही संटेंस में पूरी शिरिष्टी रचना भर दी, पूरा डेफिनेशन ओफ गौड बता दी, अक सरपुरस एक पेड है, टरी, एक टरी है, और सरपुरस वाकी डार, तीनो देवा, रज गुन ब्रमा, सत्गुन वेशनों, तमगुन शिवजी, ये तीनो देवा साखा हैं, और पात रूप्शन साथ, वो प्रमक्सर पुरस कौन है, वो ये दास बताने के लिए भेज जा है, वही है जिसने अपनी द्वार रचिवी शिष्टी को ठीक ठीक बताया, वो प्रमक्सर ब्रह्म है, श जहाए नमबर पंदरा के सलोक नमबर एक से चार का निस्क्रस है, कि अरजुन जब तत्वदर्शी संथ तुझे मिल जा, उसकी पैचान ये है, कि वो इस संसारुपी वर्चिट से भी भी भाग बतावगा, उसके पस्तात परमेश्वर के उस परमपत की खोज करनी चाहिए, जाने के बाद सादक फिर लोटकर कभी जनम मर्चु में नहीं आते, और जिस परमेश्वर ने सारे वर्वर्णों की रतना की उसी की वक्ची करनी चाहिए, और की नहीं, शिरीमत भगवत गीता जहे नमबर आठ के सलोक नमबर एक में अरजुन ने पूछा, आप जी ने गी जहे नमबर आठ के सलोक 29 में जिए ततबरम की जानकारी दी है कि उस ततबरम से प्रीचित सारे द्यातम ग्यान से है और सभी कर्मों से प्रीचित प्राणी के बल जरा और मर्ण से छोटने का ही परियतन करता है, तो वो किम ततबरम, ऐसा वो ततबरम क्या है जिसको जान कर प्राणी सादक इस संसार की किसी वस्तों की इच्छा नहीं रखता गीता ग्यानदाता ने आठमेदाय के तीसरे मंतर में उसका उतर दिया है कि वो परम अक्सर ब्रह्म है गीता ग्यानदाता से अन्य है तो परम अक्सर ब्रह्म ही हमारा सब का जनक है वो ही हमारा पिता है, वो ही हमारी माता है, वो ही हमारा मित्र है, वो ही हमारा भाई है, वो ही हमारा मूल धन है तुमेव माता चे पिता तुमेव तुमेव बंधू चे सखा तुमेव विद्धा चे दर्विनम तुमेव सर्व मम देव देव ये वो परमात्मा है जिसके अंदर ये सर्व गुन है जिनका हम रर रहकर व्याख्यान सुना और सुनाया करते थी अभी तक हमें परमाइत्मा की परिवाशा का A, B, C का भी ग्यान नहीं था अब आपको A से लेकर Z तक ग्यान हो गया इस तत्व ग्यान को सुनने से क्योंकि यह ग्यान परमाइत्मा ही बताता है और परमाइत्मा के बताएं कोड वर्ड को संकेतिक सब्डों को प्रमात्मा का क्यरपा पातर ही समन सकता है पच्पन्सो वर्स होगे श्रीमत भगवत गीता पवितर श्रीमत भगवत गीता पवितर चारों वेद पवितर पुराण आधी सद्गरंथों को रचे हुए श्री वेद व्यास दिदवार रचे गे थी आज तक ना तो वेद व्यास राइटर आफ दा सद्गरंथ वो समझ सकया और ना ही आज तक के विश्वय का कोई धर्मगरू इन पवितर सद्गरंथों के सांकेतिक सब्तों को ना समझ सका इस दास पे रजाकरी प्रमेश्वर कबीर जी ने आप अपने पुन्या आत्माओं के लिए ऐसे समय में जिसमें आप सिक्षित हो सद्गरंथ हमारे जीवित है अन्य था ये पचास सो वर्स के बाद ये सद्गरंथ आपके हाथों से निकल जाते फिर हमारे पास क्या आजाते हनुमान चालिसा गनेश जी की आरती भगवान सीव की आरती जय गनेश जय गनेश देवा माता थारी पारबती हम इसमे लगे रहती है तो पुन्यात्मा आज का जो सद्ग है जो समागम है वैसे तो सद्ग कोई भी किसी दिन का भी हो अमरित होता है आत्मा के लिए एक विशेश आहार होता है और असंख जन्मों के पुनकर्मी प्राणी हो आप जो आप जी को ऐसे समय में मानो श्रीर प्राप्त है इस्त्री या पुरुसका जिन को सतलो कासरम बरवाला जिलाहिसार हरियाना के अंदर आने का और उपदेश प्राप्त करने का सो भग्य प्राप्त हुआ लखबर सूरा जूज ही लखबर सावत दे लखबर यती जहान में तब सत्गुर सर ना ले आप कितने पुन्यात्मा हैं यूगों यूगों के लाल की कीमत को जोह ही बता सकता है लाल को अपनी कीमत का ग्यान नहीं होता परमातमा कहते हैं गोता मारू सुरग में जा पैठो पाताल और गरीब दास जी बता रहे हैं बगवान कबीर साहिब की महिमा जैसे तुलसी दास जी ने रामान का चित्रन किया था लिक बोला था ऐसे गुरिबदास जी निस परम अक्सर परम की महिमा का गुंगान किया हुआ है इसलिए गुरिबदास जी का नाम इसमें साथ आता है कबीर साहिब कहते थे कि गोता मारू स्वरग में जा पैठों पाताल गुरिबदास ढूंडता फिर उपने हीरे मुटी लाल परमातमा कहते हैं कि मैं अपने हीरे मुटी लाल इन पुन्यातमाओं को जो पिछले जनम के संसकारी हैं वो कहीं भी जनमे हैं कोई भी कारण बनाओं उनको मैं खोजता फिर रहा हूं ढूंडता फिर रहा हूं तो आप उन हीरे मुटी लालों में से हो जिनको परमात्मा युगों से खोज रहा है अब जाकर फशे हो तुम परमात्मा के नहीं तो आप उस काल कसाई के फशे थे आज परमात्मा की जकड में आए हो पुनात्मा इस परमात्मा के जहाद से उतर ना जाना नहीं तो आप सदा के लिए बाउजल के अंदर बै जाओगे असंग जन्मों जाकर के फिर आपका ये दाव लगेगा इस ऐसे समय में आपका मानो शरीड है वैसे तो इस ग्यान से मुद्धिमान मानो है अज कोई अनजान नहीं है बहुत मुद्धिमान मानो है इस ग्यान से सिगर ही आपको समझ में आजाएगा ये क्या राज है क्यों जनमते हैं क्यों मरते हैं आज हम सब कुछ मान रहे हैं पूतर पूतरी हैं संपत्ती संतान है एक सेकेड में या तो संतान की मरतू हो जाती है या स्वयम ही संसार छोड़कर जला जाता है यह क्या है तो यह समझमाओगा थोड़े दिन मापके, आपको यह इतना गंदा लोग दिखाई देगा, आपको अंदर से हेट हो जाएगी इसलिए, जब तक यहां के अंदर से हेट नहीं होगी, अंदर से हेट का मतलब यह नहीं कि किसी इसे नफरत बनेगी, लेकिन इस जनम् लग रहे हैं, यह जोड़ दू, कोठी बना लूँ, जूट बोली, चोरी करी, रिस्वत, खोरी करी, मिला उट किया, सारा दिन करम बगाड़े, एक कोठी बना ली, एक कार ले ले, कल मरती होगी, और फिर गदा बना फिर है, वहां कुरूडियों पर, कैज क्या है यह, परमा निर्गुन रासा, तो कहने का भाव यह है, कि आप जी कोई स्लोक का पता लग जागा कुछ जिनों में, और फिर आपकी स्तिथी ऐसी हो जाएगी, कि बन्दी छोड़ द्याल जी, तुम तक हमरी दोड़, और जैसे काग जहाज का अब सुज़त और ने ठोर है, जैसे पुद्री जहाज के अंदर कवे बैठकर चले जाते थे, क्योंकि रस्ते में यात्री आहर करते, खाना खाते हैं, पुनकर्मी प्राणी होते हैं, सुपक्षियों को अवस्य कुछ अंस अपने भोजन का डालते हैं, तो कवे चले जाते हैं जहाज पर बैठकर, रात्री के सम काफी समय बीच जाता है, काफी दूर निकल जाता है, जहाज सुरिय उद्धे पर पुराने समय की बाते हैं, उस समय दिशा सूचक यंतर जो होते थे, इतने एफिसेंट नहीं होते थे, और वो कई बार इस चुम्बकिय चटानों से डिस्टर्ब हो जाते थे, समुदर के अ जो जाज के चालक होते थे, वो अपनी दिसा और दिसा सूचक को चेक करने के लिए, उसकी जाज करने के लिए, जाज पर बैठे हुए कवे को पत्थर मार मार कर उड़ने को विवस कर देते थे, और कवे के अंदर एक विशिष्टा दी है परमात्माने, कि वो भूलता नही रातरी में भी तो कौन सी दिसा से चला था, पूरम से चला था, या पस्तिम से चला था, या दक्षिन से चला था, या उतर से चला था, तो तुरंत उसी दिसा को उड़कर चलता है, सीधा सट्रेट, उससे चालक तो अपनी दिसा की जाच कर लेता है, कि हम सही दिसा में चल कर रहा है के नहीं कुछ देर के बाद वो कवा क्या देखता है वहां से तो उड़ गया आगे देखता कोई ही भी बैठने का ठिकाना उसको दृष्टी गोचर नहीं हो रहा वो अजार पानसो फुट उड़ जाता है फिर वापिस मुड़ जाता है उस जहाज की और क्योंकि उस जहाज के अतिरिक्त उसको अपना जीवन रख सक कोई भी नजर नहीं आता जहां भी देखता है वही डूबने का सथान है मर्टू हो जाने का डर है एक जहाज ही सुरक्सित सथान उसको मिलता है तो पुन्यात्माओं परमात्मान एक संकेत दिया है कि एक दिन आपको कवीर ग्वान और यो सतलो कासरम सथान अर इस दास के दोरा दिया गाई अमरित नाम और ग्यान आपको ऐसा लगेगा जैसे परमात्मा कहते हैं आप फिर ऐसे कहा करोगे बंदी छोड़ जयाल जी तुम तक हमरी दोड़ और जैसे काग जहाज का अब सूजत और नेठोर इस परमा प्रमात्मा कबीर जी के तरिक्त इस सचे नाम के तरिक्त इस सचे ग्यान के तरिक्त आपको पूरा संसार ऐसा नजर आएगा जैसे जहाज के अतरिक्त पूरा जल है जिसमें बैठते ही डूब जाओगे बावार्च ये है प्रमात्मा का यदि आप कबीर भगवान को और इस सतिनाम को छोड़ कर, यदि आप अन्य संत की सर्ण में जाओगे तो डूबगे, बगवान की बगती छोड़ कर संसारिक इस काम में लगे तो डूबगे, तो इस से पार होने के लिए ये राम नाम का जाज आपने छोड़ना नहीं पड़े, छोड़ना नहीं है, इसके अत्रिक्त आपको जहां भी कोई भी क्रिया संसार के वापको डूबवन की है, तारन की नहीं है, इतनी सी बात आपको कुछ जनों में हर्द्यम जस जागी, और त हरी नाम जैसे कुवा जल बिना फिर बनवाया क्या का, परमात्मा ने आकर ग्यान दिया है कि मनुस जीवन प्राप्त करके जो पराणी परमात्मा की साधना बगती नहीं करता, उसका मानुशरीर ऐसा है जैसे वेल विद आउट वाटर, यानि कूप जल रहित, कितने सुंद परमात्मा की सरकारी कर रखियो, उसमें जल नहीं है तो वो नाम बलेक हुआ है पर गुण कुवे के नहीं है, ठेक इसी परकार, जो साधना बगती नहीं करते हैं प्राणी मनुस जीवन पा करके, उनका नाम मनुस आवस्य है पर गुण मनुस के नहीं हो सकते, फिर दूसरी परमात्मा की भक्ति इस रूप में ना करके, किसी अन्य देव को इस्ट बनाके, आन उपासना करते हैं, वो साधना करते करते भी फेल हैं, उनकी साधना भी विर्थ है, तो पुन्यात्मा आज का वो सुब दिन है, इस दास के जीव का उध्धार हुआ था, और इस दास को उपदेश प्राप्थ हुआ था, और उपदेश भी वो जिसको हम खोजते खोजते असंग युग हो गए थे, वो उपदेश सहज में प्राप्थ हुआ था, वो दिन आज भी भूला नहीं जाता इस दास से, यदि हम अंग्रेजी महिनों में गिनें तो सतरा फरवरी सन 1988 का वो सुब दिन, और वैसे फालगुन अमाउशा थी जो आज फालगुन माउशा है, ये सुब दिन, और इस समागम के अंदर एक तो विसेश्टाए है, एक तो दास का अध्धात्मिक जनम हुआ, प्रमात्मा की वाणी में लिखा है कि जिस दिन सत्गुरु भेंटिया, सो दिन लेख जान, बाकी जनम गवादिया, विर्थ गया, बिन्या गुरु के नाम, जब तक आपको उपदेश नहीं मिलता मनुस, शरीरधारी प्राणी को, तब तक आपका जीवन मनुस का नहीं है, अन्य पसु पक्षियों जैसी ही हम किरियाए कर रहे होते हैं, वो मनुस जीवन नहीं है, जिस दिन से आपको गुरु प्राप्त होता है, सच्चा गुरु, सत्गुरु, और सत्साधना, उस दिन आपकी आत्मा का जनम समझलो, पुनजरब, आपका मानो का जनम सटार्ट होता है, जिस दिन सत्गुरु भेंटिया, सो दिन लेख जान, और बाकी समय वर्थ गया, गवाँ दिया, बिना गुरु के ग्यान, तो दास को ये उपदेश प्राप्त हुआ, ये वो सुप दिन है, और दूसरा इसमागम का महत्व है कि अमाउश्या के तुरंत बाद जो एकम आती है पर्थमा, उस तिन सन 1997 में इस दास को प्रमक्सरब्रम, पूर्ण प्रमात्मा, सच्ट्यपुरस, कवीर देव जी ने दरसंदिये, और इस समय को जो कि उन्होंने निर्धारित किया हुआ था, उस को बताया कि ये सार्थक समय है, अब इस सार नाम का दान करना प्रहर्म कर दे, तो पूर्ण आत्मा, इस मागम के अंदर ये दो महत्व परन गटना है, दास के जीवन में गटी हैं, अमाउशा को तो नामदान हुआ दास को, और उन्नी सो सतानुए की प्रथमा, कोपर बात्मा के दर्सन हुए, इस सतनाम को और सार नाम को गुप्त रखना था, और इतना इंपॉर्टेंट मंतर है ये, इसको अभी तक डिस्कलोज नहीं करना था, दास का भी दिल धड़क रहा था, कि कहीं में गल्स समय पर इसको सारुदनिक ना कर दूँ, सन 1994 में दास को नाम दान करने का आदेश मिला था, पूज़े गुरुदेव से, तो 1997 तक दास ने कुछ एक को ये सार नाम दिया था, नहीं तो नहीं दिया था, मुझे हिचका हुआ देखकर प्रमातमा को आना पड़ा, क्योंकि वो आपके लिए भटक रहे हम तो जीव हैं, जीव तो जीव जीव जितनी सोच ही रखता है, तो पुनातमा आज तक प्रमातमा ने सत नाम और सार नाम की किता, चीट भी नहीं लगने दी किसी विक्ती को, इसकी भाप भी नहीं आने दी किसी तक, आदनी नानक साहिब जी को सत नाम पराप्त हुआ था, लेकिन उनको सक्त इदायत दे दी थी, कि अभी डिस्क्लोज मत करना, ने तह मेरा सारा मिसन खराब हो जागा, परमातमा कबीर जी ने कहा था, ऐसे याद ने दरमदास साहिब जी को परमातमा मिले थे, सचकंड सत लोग लेकर गए थे, फिर उनको सत नाम और सार नाम परदान कर दिया था, पर तमंतर भी दिया था, उनसे भी परतिग्या करा ली थी, कि दरमदास मेरी लाख दोहाई ये मूल ग्यान किता बार ना जाए फिर का कि दरमदास मेरी लाख दोहाई ये सारसबद कहीं बार ना जाए ये मूल ग्यान और सारसबद बार जो पढ़ ही ये विचली पीड़ी हनसनी तरही आप उस बिचली पीठी मज़्जन में हो जिसके लिए परमात्मा इस बक्ती को संभाल के रखे हुए था और आपके लिए पिटारा खोल दिया खजाना खोल दिया परमात्मा ने आदनी गरीबदास साहिब जी को परमात्मा मिले उनको कम्पलीट सेप्लिट नौलेज उनके अंतकरण में फीड कर दिया उन्होंने फिर वो लिखवा दिया लेकिन गरीबदास साहिब जी ने किसी को भी ये मंतर नहीं दिये सत्नाम और सार्नाम केवल एक संथ को दिये थी उस को ऐसी परतिगा कराते रहे कि आगे किसी को बताना नहीं आप चाप करो केवल एक संथ को बताना है उतरादिकारी आपका तो वो परंपरा चलती चलती मेरे पुझे गुर्देव जी के पास आई उनसे आगे इस दास को प्राप्त हुई जो आज परमात्मा ने इस बीज को पखेर दिया और पूरे विश्वा को ये नाम अब देने का आदेश है तो पुझे आत्मा बगती करने के लिए परमात्मा पाने के लिए आत्म का लान कराने के लिए सबसे पर्थम हमारा गुरू होना चाहिए परमात्मा कहते हैं गुरू बिन माला फेरते गुरू बिन देते दान गुरू बिन दोनों निश्वल हैं चाहिए पूछो बेद पुरान पूर्ण संथ के बिना सत्गुरू के बिना यदि आप जी नाम जाप भी करते हैं और कोई दान धर्म भी करते हैं वो आपका वेर्थ है फिर उधारन देते हैं के राम करसंथ से कौन बड़ो उन्हों भी गुरुकीन और तीन लोग के वेधनी गुरू आगे आधीन परमात्मा हमें याद जलाते हैं के गुरू के बिना यदि कोई साधना करता है वो वेर्थ है दान धर्म करता है वो भी वेर्थ है फिर उधारन देते हैं के कोई अपने आप में ये समझे कि गुरू की सर्ण में जाना आवशक नहीं है तो आप जी यानि विशेश करसनातनी लोग हिंदु धर्म के विक्ति शिरी राम और शिरी करसन जी को सुप्रिम पार मानते थे तो परमातमा ने उन्हीं का अधरन देकर बताया है कि राम करसन से कौन बढ़ो उन्हों भी गुरू कीन और तीन लोग के वे धनी गुरू आगए आधीन शिरी राम और शिरी करसन जी ने भी गुरू धरन किये तो आप अपनी सतीची से प्रीचित हो जाना कि आपका कैसे गुजारा होगा आपका निर्वा कैसे होगा बिना गुरू बनाए और बग्ति किये उन्होंने भग्ति की उन्होंने गुरू भी बनाए आप जी जिनको भगवान मान रहे हो तो पुना आत्माओं बुद्धिमान को संकेत प्रियाप्त होता है परमेस्वर कबीर जीन कहा था कि तीन लोक सब राम जपत है जान मुक्ति को धाम और वसिष्ट मुनिस ने सिरी राम को दिया ओम नाम क्या बताते हैं कि आप जी तो सिरी राम चंदर जी पूतर दसरत जी को एक बगवान मान कर उसकी पूजा करते हो और कहते हैं तीन लोक सब राम जपत हैं राम चंदर शिरी राम सिता राम और जान मुक्ति को धाम शिरी राम वसिष्ट गुरू कियो और उनको भी दीन ओम नाम राम चंदर जी तो अम नाम जपतर तो राम राम जपतर देख दोगली बात तुमारी कभीर साहिब कहते हैं देखो बाई अकल का टोटा ये अकल का टोटा नहों बताया बगेर ग्यान के इनसान ऐसे बर्मीत है फिर बताते हैं अपनी महिमा आप ही सुनाते हैं दूसरा कोई है नी जिसके ओपर परमात्मा उस एक्जम्पल कोड करें आप अरती आप साजे आप किंगर आप बाजे आप ताल जान जनकारा आप नचे आप देखनारा कहें कभीर ऐसे अरती गाओं आप मध्य आप समाओं तो क्या बताते हैं कभीर साहिब कहते हैं के सद्गुरु के उपदेश का लाया एक विचार जैसत गुरु मिलते नहीं तो जाते नरक दुवर नरक दुवर में दूत सब करते खेंचातान उनसे कभू न छूटता फिर फिरता चारों खान चार खानी में बर्मता कभू न लगता पार सो फेरा सब मिट गया मेरे सत्गुरु के उपकर साथ समुदर की मसी करूं लेखनी करूं बन राय दर्ती का कागज करूं गुरु गुरु गुने लेखने जाए पुन्यात्माओं आप बालक हो बच्चे हो बिलकुल नादान बालक जो ये भी नहीं जानता कि मैं जिस गड़्े में गिरने जा रहा हूं ये मेरी मर्तु का कारण बन सकता है आप ये भी नहीं जानते कि जिस सरब को मैं पकड़ने जा रहा हूं ये आपको डश लेगा और आपकी जान का घातक जीवन का घातक बन जाएगा आप इतने अबहोद हैं आप ये नहीं जानते हो कि जो विजली का तार नीचे तूट कर गिरा हुआ है सपार केंकर रहा है लूज हो रहा है उसको आतिस वाजी जानकर वो बालक नादान पकड़ने की चेश्टा करता है और मर्त्यू को प्राफ्ट हो जाता है तो पुनात्मों आप जी को जब इस गंदे लोक का ग्यान होगा आप जहां रह रहे हो आप जिस माया रूपी सरफ को पकड़ने के लिए सारा जीवन बरबाद कर देते हो ये माया रूपी सरफ आपको खा जाएगा लेकिन परमात्मा की सरफ में आने के बाद आपको ये सरफ मिलेगा लेकिन इसके दाट निकाल दिये जाएगे ये परमात्मा आपको धन देगा आपको एक नमबर से धन देगा क्योंकि फिर ये आपको डसेगा नहीं दो नमर से कमाय हुआ धन आपके लिए सर्फ बन जाता है और एक नमर से कमाय हुआ और दान धर्म के द्वारा परतीफल से प्राप्त किया हुआ धन उस माया के फिर दांत निकाल दिये जाते हैं वो डस्ती नहीं तो आपको ऐसे तरिके से धरी बनाया जाएगा फिर इस माया से प्रिचित करा जाएगा के सर्वसोने की लंका थी वे रावन से रनदीरम एक पलक मेराजबराजीदम के पड़े जजीरम इस माया ने के चाटाएंगे जोड़ जोड़ के दर्बीदी यहां पर हम चलेगे पाच्छे मारे इसी निकमी संतान पैदा हो जाएगा वो पाप करम था हमारे पल़ लिखे गए और फूकेंगे वो बाद वाले बच्चे की किस्मत वो साथ लिखा कर लाता है उसको उतना ही मिलेगा यदीज परमातमा की सर्णमा उसको जोड़ दिया तो जो उसको उसको होगा वो सारा मिलेगा हमने इस उद्शे से अपने करम नहीं बगाड़ने चाहिए कि अपने बेट्यान बेट्यों को दनी बनाओं मैं चाहिए नरक मजाओं इसको कहते हैं आप सपार्किंग वाले तार को पकड़ने जा रहे होते हो पकड़ रहे होते हो अब क्या बताया है कि आप इतने बालक हो परमातमा ने इन तीन चार अमरतवानी में क्या बताया है कि परमातमा सरूप संत परमातमा के किरपा पातर उस सत्गुरू से जो उपदेश मिल जाता है फिर आपको ये बातें याद आउएंगी कि है परमातमा जग कितना कैर अमारे उपर तूट पड़ता यदि ये नाम ना मिलता परमातमा कहते हैं कि सत्गुरू के उपदेश का लाया एक विचार और जै सत्गुरू मिलते नहीं जाते नर्क दुआर है पुनातमा हमारे को मिस्गाइड कर रखा है याँ पर है बगती हीन तत्व ग्यान हीन संतों ने संत के रूप में नग्यानी होने कोई तक कहता कहीं सवर्ग नहीं कोई नर्क नहीं कोई कहता सत्गुरू क में परकौस यू परकौस यू परकौस यू परकौस यू परकौस यू उसमें आत्मा से लीन हो जाती है जोसे बूंद समंदर में इनको कहते हैं नीम हकीम खतराई जान लीटल नौलज इस दा डेंजरस थिंग अब क्या पता है परमातमाने हैं कि यहां जो बोले गए सब्द हैं सब्द स्वर्ग भी है सब्द नर्क भी है सब्द संसारिक दुख सुख अलग है तो यह अग्यानी लोग कहते हैं कि यहीं स्वर्ग है यहीं नर्क है जो यहां दुख ही है वो नर्क भोगरा है सुख ही है वो स्वर्ग भोगरा है नहीं यह तो बालकों के मन गरंत चुटकले होते हैं कहानिया होती है शद्गरन्θों को आधार मान कर हमने अपने अपने अपना भक्ती मारा को सेट करना है अपने भक्ती साधना को परफूलित करना है तो क्या बताते हैं कि सत्गुर के उपदेश का लाया एक विचार यदी सत्गुरू मिलते नहीं जाते नरक दुआर नरक दुआर में दूट सब करते खें चातान उन से कभू ना छूटता फिर फिरता चारों खाने जैसे नरक में जब डाला जाता है इन प्राणियों को उसमें उसके भेंकर दुख को देखकर उसकी सढ़ांद को देखकर वो वापस भागते हैं क्योंकि लाखों की संक्या में ठोके जाते हैं उसमें और वो वापस भागते हैं पीछे यम के दूद बड़े-बड़े भाले छुरे तलवार मुगदर ये गदा लिये खड़े होते हैं जो वापस भागता उसके सिर्म मारते हैं सुकसम सरीर में प्राणी मरता न ही पर द्रद्दूना होता है। उनको ऐसे ठोका जाता है जैसे पसुग को फाटग में रोक्या करते हैं लठामार मारके। और फिर उस्में पचक देते हैं। तो वहां प्रमात्मान बताते हैं कि नरक द्वार मैं दूथ सब वहां करते खेंचातान उन से कदे नी छूटता और फिर फिरता चारों खान फिर उसे निकल कर नरक का दूसे में भोग कर फिर बहार आता तो 84 लाख परकार के इन प्राणियों के सरीरों में कूते गदे सूवर गंदी नाली के कीडे पसू पक्सी जल्चर ये कष्ट और भोगने पड़ते हैं और इस परमात्मा की सचे नाम से सत्गुरू की सर्ण में आने से ये सारे दुख बाई पास निकल गया आपके अब विचार करके देखना पुन्यात्मा भी तो आपने पता नहीं आपने लोक वेद सुनया है दंद कथाएं सुनी है फिर मानो स्रीर में जिसको जड़ा सा थोड़ा सा सुक है उसने बगवान की हो सकता है नी और जब कैर टूट जाते हैं फिर बगवान की खोज सुरू होती है तो ये नकली संतां की कमी नी इनकी बिरियनमाटिक करवा देता है ये काल है लोट पेट कर आखिर में ये नास्तिक हो जाते हैं या मर्ट्यू को पराफ़ जाते हैं दो ए आपशन छोड़ता है अब आपको प्रमातमा मिले हैं आपके अपने पिता मिले हैं मात पिता कभी अपने बच्चे को दुख नहीं देगा चाहिए आप कितना दुखी हो ले तो आपको वो प्रमात्मा अब मिले हैं वो पिता मिले हैं आपके आप इसकी मरियादा में रहना और इस जहाद से उतर मत जाना फिर आप देखना आपको कैसे सुख देगा क्या बताते हैं के मानत नामन मोरा सादो मानत नामन मोरा रे बार बार मैं ये समझाओं जग में जीवन थोड़ा रे फिर क्या बताते हैं करते हैं सरन पड़े को गुरू संभाले सरन पड़े को गुरू संभाले जान का बालक भोला रे कहे कबीर तुम चर्ण चितरा खो जूंसुई में डोरा रही है अब देखो परमात्मा कहते हैं कि आपको भगवान यानि दास को तो निमत बना रहा है एक सारा का सारा कारिय है वो कबीर भगवान कर रहा है आपका पिता जी उसके लिए उन्होंने बता है कि जैसे ये दास एक उस परमात्मा का चलता फिरता एक पावराऊस है लेकिन में पावराऊस तो वो खुद है मालिक वो थरमल प्लांट है जहां से बीजली बनती भी है और आपको हमें पराप्त भी हो रही है इस से आपको आगे कनेक्शन मिल गए जैसे आप को कोई मोबाइल कनेक्शन ले लेते हो को टार नी कोई कनेक्शन जोड़エ जिखता नी और सारा काम कर रहा है और जिस दिन आप उसका बिल नी भरोगे तो कनेक्शन एटॉ्मेट्रिक वही से कट जागा आपको बताने की ज़रूतिनी पड़ेगी पावर आवागी उस परमपिता की थरी फेस की और इसकी जो मर्यादा में रहना और इसका टेक्स आप भरते रहना यानि आपकी मजदूरी करते रहना दान धरम करते रहना या नाम की मजदूरी नाम की कमाई करते रहना तो आपका कनेक्शन ठीक रहेगा तो power आपके घर पे आपके काम करती रहेगी और जो power से काम होता वो manually नहीं हो सकता जैसे पसूं का चारा काटा करते हाथ से ऐसे मसीन थी अब भी है गाओं में गरीबों के पास तो वो हाथ वाला काम तो manual जितना ही होता जब उसमें लगा दी motor और power का connection मिल गए कट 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 एक गंटे में धेर लगा देती है आटा पीसा करते है आथ से वो मैनवल दो गंटा मजा के दो किलो पेस्या करता अर इव दो गंटा मठो के दे पीछ दे दस किवेंट लाटे को और आथ ने लगाना को परियतन नहीं महनत नहीं तो परमातमा की पावर से जो आपके संसारी कारिये होंगे ऐसे अनोखे से होंगे आपको अभी तक पावर का कनेक्शन नहीं मिला था उन नकली पावरावस उसे तुम कनेक्शन दिए बैठे थे जो तीकर के लटकर तार वांजरे थे अपना और कें थे पावरा जितने भी संत और महंत और आचारी और संक्राचारी तो सो भागे आपका कि आपको उस पावर का कनेक्शन मिल गारी फिर इस पावर के काम देखियो आप ठीक है ये एद्रेस कारिये होते हैं इस यहां की बहुतिक पावर का हमने अलग से दिखाई देता पर यूद य नहीं कर सकोगे ऐसे सुख देगा आपको और आप किसी को बताओगे आपको सर्म आवगी क्यों देना ट्रेगा और मने जूटा बनाओगा एक जूट बोला है और आपका कलजा फटट फटटन हो रहा होगा कि इसने बताओगा तो परसंग चल रहा है कि सत्गुर के उपदे सब ये करते खेंचाता और उन से कदे ना छूटता फिर फिरता चारों खाता चार खानी में भरमता तुरासी लाख योनियों में गदे कुते सुवर की योनि भोगता और कभू न लगता पार सो फेरा सब मिट गया मेरे सत्गुर के उपकार यानि उस गुरुदेव जी के उ फटवाने का ऐसा ग्यान बता दिया जाएगा आपको आत्मा से गलानी हो जागी पुनर जनम की और जब तक आत्मा में हेट नहीं होगी पुनर जनम की तो आपका कभी ना कभी पैर फेसल जाएगा ठीक है यदि आप पार नहीं हुए तो आपके पास इतना बगती धन हो जा उपर तेसका जबरदस बहंकर जाल है, वहां आपके पुनों का नास करवाता है, वहां देवता बना के, इंदर बना करके, वहां बड़े-बड़े आपको होटल बढा रहा है, नाचना, गाना, सारजन काम में कोई नहीं अपनी पुन्जी, आपकी नास होती है, वहां ऐसे ऐस दस परतिसत, किसी रेश्टूरेंट में इसने पंदरा परतिसत, और किसी में पच्चिस परतिसत की कटवती, यानि कमिशन रखा है, उस कमिशन से ये काम चला रहा है, यह थे बिखारी है सु बगवान के आगज, जिसको तुम बगवान मानकर पूज रहे थे, ब्रहम तक, तो पुने आत्मों, यहां परमात्मों बताते हैं, कि सत्गुर की सर्ण में आने से, आपके ये सभी संकट दूर होंगे, जनम और मर्टू का रोग नास होगा, इसमें पर्थम तो आपको बताया कि गुरू होना चाहिए, गुरू भी सचा हो, सत्गुरू हो, तो सत्गुरू की जो पैचान आपको बता दी गई है, और जब तक सत्गुरू नहीं मिलेगा, आपका मौक्स नहीं हो सकता है, उसकी बाद फिर दूसरा आता है, कि नमरता हो, सत्संग में जपराणी आवे, तो केवल ये उद्दे से रख़ए, कैसे? परमात्मा कहते हैं, अब जैसे आप यहां आते हो, आप चैए कितने धनी हो, कितने आप उच्छ पोस्ट प्राप्त हो, चैए यहां का परधान मंत्री हो, चैए पूरी पिर्थवी का राजा हो, परमात्मा के मिलने के लिए जब चलाए, यानि सतलो का संबरवाला की तरफ जब चलाए, कहते हैं, एक अस्व मेग यग के तुल आपको एक कदम का पुन होगा, चैए आप गाड़ी में आते हो, चैए अपनी किसी मोटर साइकल कार में आते हो, चैए बसों से आते हो, यह सारे कदम हैं, जैसे किलोमेटर होते हैं, तो संतों ने इसको कदमों में माप्या है, कि वहाँ से यहां तक जितने भी आपके कदम रखे गए, जितने कदम बने, कहते हैं, उतने ही यगों का पुन मिलेगा, यदि आप इस भाव से सत्संग के इंदर आओगे, जैसे रोगी होता है, रोगी को ये पता लग जाता है, कि दीर एक रोग है, और यहां के लोकल हॉस्पीटल के डॉक्टरों ने मना कर दिया है, कि आप जाए आल इंडिया इरिस्टीचूट दिल्ली में, तो वहां जब ये डारेक्शन विलकर इनसान जाता है, तो वहां चाहे परदान मंत्री हो, और चाहे कोई फैक्टरी मालिक हो, कितना उच पोस्ट प्राप्ट बिक्ती हो, उसमें उसको अपनी ज्यान दिखाई देती है, अपनी पोस्ट पद दिखाई नहीं देता, डॉक्टर कहता है लेट जाएगे, वह तुरंद लेट जाता है, डॉक्टर कहता है ये कप्ड़े निकाल दीजिए, तुरंद निकाल के रख देता है, उससे में उसके नकरे खतम हो जाते है और तभी वो उपचार प्राप्त करता है जब तक डॉक्टर के आग्या का पालन करता रहे जए कुछ भी कहें वैसे ही जहां लेटने को कहें वही लेटना पड़ेगा जहां बैठने को कहें वह बैठना पड़ेगा और कहेगा मूँ खोल सांस तेज ले वो सारा कुछ करना पड़ेगा तो तब ही वो अपना उपचार करवा पाएगा तो ठीक इसी परकार जब आप सतलो कासरम बरवाला की तरफ हाँ है संत मिलन कूँ चालिए तजमाया भी मान और जो जो का दमाग गयर रखे तो आपको इतना पुन मिलता है यहाने का आप क्योंकि संत है निपर्थवीबा कोई संत मिलन कूँ चालिए संत की तरफ चलने मातर से इतना लाब है फिर यहां का किक के लाब होगा उतो गिरती नहीं हो सकती चालिए टूजर से वाब होगा चालिए झाल झाल